जय Hind friends, myself Rohit and welcome to our footlab classes. आज के इस lecture में हम लोग पढ़ेंगे amino acid के बारे में, जो biomolecule से रिलेटेड टॉपिक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं amino acid के बारे में। amino acid क्या होता है, तो सबसे पहले यहाँ पे जानिए कि हम हमेशा बात करते हैं protein का। protein, जो protein होता है एक तरीके से protein आप सबको पता होगा कि protein क्या होता है। तो protein जो है वो किससे मिलकर के बना होता है, तो जो यूनिट होता है, जिस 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 यूनिट से मिलकर बना होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, amino acid. यानी जो amino acid का यूनिट होता है इसी से मिलकर के हमारा protein बना होता है। तो आज का पूरा lecture इस amino acid पे होने वाला है जो protein का पार्ट है। तो आइए समझते हैं amino acid क्या होता है। amino acid, तो amino acid एक तरीके से क्या है, एक तो यूनिट है, एक एक हमारा amino acid क्या है, एक ऑर्गेनिक, ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा, यानी एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। उसके बाद से बात करेंगे amino acid, तो amino acid के पास क्या क्या चीजें होती हैं, तो ये कंटेन करता है। जो amino acid का स्ट्रक्चर अगर देखा जाए तो क्या क्या चीज कंटेन करेगा, तो इसके अंदर Amino group होगा, Amino group होगा, और क्या होगा यहाँ पे acidic group होगा, acidic group होगा। और एनसीईआरटी में एक पॉइंट क्या बता रहा है कि जो amino acid है ये आ, मीथेन का क्या है, सब्स्टिट्यूशन है, यानी क्या है, सब्स्टिट्यूशन ऑफ मीथेन, यानी मीथेन का एक सब्स्टिट्यूट है। यानी मीथेन जो होता है, मीथेन मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर, यानी जो सी एच फोर है इसी का एक तरीके से कन्वर्ट कर दिया गया तो हमारा क्या बन गया, amino acid. बस उसमें क्या आ गया, Amino group आ गया और acidic group आ गया। तो क्यों ये लाइन लिखा हुआ है सब्स्टिट्यूशन ऑफ अमाइनो मीथेन, आइए इसको समझते हैं। तो मीथेन में जैसे आप जैसा कि आपको दिख रहा है एक कार्बन है और चार यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन है। तो आइए समझते हैं कैसे जो ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है, जो amino acid जिसके अंदर Amino group acidic group है और जो सब्स्टिट्यूशन ऑफ मीथेन है, इसका स्ट्रक्चर कैसे है, तो स्ट्रक्चर से पूरा हमको क्लियर हो जाएगा। आइए इसके स्ट्रक्चर से हम क्लियर करते हैं। तो amino acid का अगर स्ट्रक्चर देखा जाए, amino acid का अगर स्ट्रक्चर देखा तो इसके अंदर क्या है हमारा, एक हमारे बीच में क्या होता है, एक alpha carbon होता है। इसके साथ हम पहले क्लियर किए कि अमीनो एक क्या होता है, Amino group होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, एक एक हमारे पास क्या होता है, Amino group होता है, ये Amino group हो गया। और एक हमारा क्या होता है, acidic group होता है, एक हमारा क्या होता है, हाइड्रोजन होता है, और एक हमारा क्या होता है यहाँ पे आर ग्रुप होता है। यानी अगर हम पहले क्लियर किए हैं यहाँ पे ऊपर कि amino acid क्या हमारा है, मीथेन का सब्स्टिट्यूशन है, मीथेन का हमारा क्या होता है, सी एच फोर, यानी इसी का क्या है, सब्स्टिट्यूशन है। अब देखिए ध्यान से समझिए, मीथेन में कितने कार्बन, एक, तो यहाँ पे कार्बन हो गया। उसके बाद हाइड्रोजन कितने इसमें होते हैं, चार, चार हाइड्रोजन होते हैं, चार हाइड्रोजन देखिए कहाँ पे है, एक हाइड्रोजन यहाँ पे है, एक हाइड्रोजन यहाँ पे, दो और दो हाइड्रोजन यहाँ पे, यानी चार हाइड्रोजन हो गया। तो इसीलिए बोला गया था स्टार्टिंग में कि मीथेन का क्या है, सब्स्टिट्यूशन, यानी मीथेन का सब्स्टिट्यूट है ये। अब आइए क्लियर करते हैं कि कहाँ पे Amino group है और कहाँ पे हमारा, अ, acidic group है। तो ये वाला जो पोर्शन दिख रहा है एन एच टू, इसको हम लोग बोलते हैं Amino group, इसको हम लोग Amino group के नाम से जानते हैं। बात करें इसका तो ये हमारा कौन सा है ग्रुप, acidic group है, ये हमारा acidic group है। ये हमारा क्या एक एक्स्ट्रा हाइड्रोजन है, और इस जो कार्बन आपको बीच में यहाँ पे दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं alpha carbon, इसको हम लोग alpha carbon बोलते हैं। और ये वाला जो पार्ट दिख रहा है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आर ग्रुप बोलते हैं, आर ग्रुप। यानी कुल मिला जुला के amino acid का अगर स्ट्रक्चर देखा जाएगा तो एक हाइड्रोजन ऊपर है, एक alpha carbon के साथ एक हाइड्रोजन ऊपर जुड़ा हुआ है, एक बगल में एसिडो, acidic group जुड़ा हुआ है, उसके बगल में एक Amino group जुड़ा हुआ है, और एक हमारा क्या होता है, आर ग्रुप होता है। आर ग्रुप के हिसाब से एनसीईआरटी के बुक में इस amino acid को तीन कैटेगरी, मतलब तीन एग्जाम्पल दिया हुआ है आर ग्रुप के हिसाब से। तो आइए समझते हैं उस आर ग्रुप के हिसाब से क्या होता है। अब ध्यान से देखिए, पहले नंबर पे अगर आर ग्रुप के जगह पे हमारे पास क्या होगा, हाइड्रोजन होगा। अगर आर ग्रुप के जगह पे हाइड्रोजन होगा तो इस टाइप के amino acid को हम लोग बोलेंगे, अगर आर ग्रुप के जगह पे हाइड्रोजन होगा, केवल, केवल सिंपल हाइड्रोजन होगा, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ग्लाइसिन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, ग्लाइसिन। अब स्ट्रक्चर देखिए इसका क्या बता रहा है, मतलब क्या बता रहा है कि हमारे पास क्या है, एक amino acid है, ये हमारे पास amino acid, तो यहाँ पे उसका alpha carbon, ये हमारा कार्बो, इसका क्या हो गया, इसका ये acidic group हो गया, ये ऊपर एक हाइड्रोजन होगा और इधर क्या हो गया हमारा, एक Amino group हो गया। अब आर ग्रुप के जगह पे हम क्या रखेंगे, हाइड्रोजन। क्या रखेंगे, हाइड्रोजन। तो अगर आर ग्रुप के जगह पे हाइड्रोजन केवल होगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ग्लाइसिन बोलेंगे। फिर दूसरे नंबर पे बात किया है यहाँ पे, दूसरे नंबर पे बात किया है कि अगर आर ग्रुप के जगह पे क्या रहेगा हमारे पास, मिथाइल ग्रुप होगा, मिथाइल ग्रुप होगा, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, लाइसिन बोलेंगे। इसको ग्लाइसिन, इसको, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, सॉरी एलानिन बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको, आर ग्रुप की जगह पर मिथाइल ग्रुप रहेगा तो इसको क्या बोलेंगे, एलानिन, एलानिन बोलेंगे। अब उसका स्ट्रक्चर देखिए कैसा बनेगा।
तो ये हमारा बीच में alpha carbon, यहाँ पे हमारा क्या है, acidic group है, ये हमारा क्या है, Amino group है, और यहाँ पे एक हाइड्रोजन ऊपर जुड़ा हुआ है, और आर जगह, आर ग्रुप की जगह पे क्या हमारा है, मिथाइल ग्रुप है, यानी सी एच थ्री है। तो इसके हिसाब से हम इसको क्या बोल रहे हैं, इसके हिसाब से हम लोग क्या बोल रहे हैं, इसको एलानिन बोल रहे हैं, यानी ये amino acid क्या एलानिन है। थर्ड किसके बारे में बात किया ये, थर्ड वाला जो amino acid के बारे में क्या बात किया है, देखिए थर्ड वाला जो amino acid है, थर्ड तीसरा वाला जो amino acid है, ये कौन सा हमारा एसिड amino acid है, सेरीन। ये हमारा क्या है, सेरीन एसिड है। थर्ड वाला amino acid अगर क्या बता रहा है, अगर आर ग्रुप की जगह पे हमारे पास क्या रहेगा, हाइड्रोक मिथाइल हाइड्रोक्सी या हाइड्रोक्सी मिथाइल, यानी यहाँ पे हमारे पास क्या रहेगा, हाइड्रोक्सी मिथाइल। हाइड्रोक्सी मिथाइल का मतलब है C H two O H group. ये वाला अगर ग्रुप जुड़ा रहेगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, सेरीन बोलेंगे। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, सेरीन। अब ध्यान देखिए इसका स्ट्रक्चर कैसे तैयार होगा सेरीन का। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, alpha carbon, यहाँ पे हमारे पास क्या है, acidic group, ये हमारा क्या है, हाइड्रोजन ऊपर जुड़ा हुआ है, और यहाँ पे क्या हमारे पास है, Amino group है। अब देखिए, अब इसके पास क्या होगा हमारा, हाइड्रोक्सिल अमाइन होगा, hydroxy methyl, sorry hydroxy methyl होगा। तो यहाँ पे क्या हमारे पास हाइड्रोक्सी मिथाइल, तो इसके वजह से ये इसको हम क्या बोलेंगे, सेरीन के नाम से जानेंगे। ये तो कुछ स्ट्रक्चर हो गया सेरीन का। अब आगे देखिए, ये तो आर ग्रुप के हिसाब से हम डिसाइड कर रहे थे। अब देखिए, अब amino acid को फिर से तीन कैटेगरीज में कैटेगराइज किया गया है, तीन। पहला हमारा क्या है, एक, दो और तीन कैटेगरी में क्या किया है, इसको डिवाइड किया गया है। जो पहला हमारा amino acid है, जो पहला वाला, इसको हम लोग बोलते हैं एसिडिक, acidic amino acid. दूसरा क्या होता है हमारा, basic amino acid, और तीसरा हमारा क्या है, neutral, neutral amino acid. अब देखिए एसिडिक में क्या होगा, एसिडिक में क्या होता है, अब ध्यान समझिए इसमें एसिडिक, अब ये डिपेंड करता है एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल जो ये डिपेंड करता है number of amino acid and sorry number of amino group and number of, uh, acidic group, यानी acidic group और Amino group के हिसाब से इसको तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। कब हम इसको एसिडिक बोलेंगे, जब जो Amino group है, अमीनो जो ग्रुप है वो एक होगा और acidic group जो है, एसिडिक जो ग्रुप है मोर देन कितना होगा, वन, यानी एक से अधिक होगा। मतलब सिंपल क्या बता रहा है, जो एन एच टू ग्रुप है ये हमारा कितना एक है, और वहीं बात करें हम लोग acidic group C O O H group का, तो ये हमारा एक से क्या है ज़्यादा है, एक से हमारा क्या है ये है ज़्यादा है, यानी एक से ज़्यादा, यानी कुल मिला जुला देखा जाए उस, उस amino acid के अंदर हमको का acidic group ज़्यादा दिख रहा है और Amino group क्या हो रहा है कम दिख रहा है, इसीलिए उसको हम लोग क्या बोलते हैं एसिडिक। अब एसिडिक का, एसिडिक का एग्जाम्पल क्या हमारा है, तो इसका एग्जाम्पल हमारा है ग्लूमेट, ग्लूटामिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड। जो ग्लूटामिक एसिड क्योंकि लास्ट में इसके एसिड आ रहा है तो ग्लूटामिक एसिड हो गया, एस्पार्टिक, एस्पार्टिक एसिड जो हो गया, ये सारे कौन से एसिड हैं, तो amino acid है तो एसिडिक वाले हैं। बात करें हम लोग यहाँ बेसिक नेचर के amino acid के, तो बेसिक, बेसिक नेचर के amino acid में क्या होंगे, जो Amino group होगा, Amino group ये क्या होगा हमारा मोर देन वन, यानी एक से ज्यादा होगा, यानी क्या होगा एक से ये ज्यादा होगा। बट यहाँ पे acidic group देखा जाए, acidic group, तो ये हमारा क्या होगा, acidic group कितना होगा, वन होगा। यानी कुल मिला जुला क्या बता रहा है कि इसमें अगर देखा जाएगा तो ये जो एन एच टू ग्रुप है, Amino group जो है, ये क्या होगा हमारा वन से ज्यादा होगा, वन से क्या होगा ज्यादा होगा। लेकिन वहीं बात करें हम लोग acidic group का, तो ये क्या होगा हमारा केवल कितना होगा वन होगा। कुल मिला जुला के इसमें बात करें तो इसमें क्या बता रहा है कि जो एसिडिक amino acid है उसके अंदर Amino group ज्यादा है और acidic group क्या है कम है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं बेसिक। बेसिक का एग्जाम्पल हमारा क्या है लाइसिन। इसका अगर एग्जाम्पल का बात किया जाएगा तो क्या हो जाएगा लाइसिन। लाइसिन जो है हमारा कौन सा है बेसिक, बेसिक नेचर का amino acid है। उसके बाद से अगर बात किया जाए न्यूट्रल का, न्यूट्रल तो न्यूट्रल में क्या होता है, देखिए न्यूट्रल में क्या होगा, इसमें क्या होगा एक ऐसा जो होगा जिसमें अमीनो प्लस acidic दोनों क्या होंगे सेम होंगे, यानी इक्वल होंगे, एक तरीके से बात किया जाए इसमें क्या होंगे इक्वल होंगे, यानी दोनों बराबर होंगे, तो उसको हम लोग बोलते हैं न्यूट्रल। अब क्या होगा न्यूट्रल किसको बोल सकते हैं, यानी जिसके अंदर हमारे पास जो एन एच टू ग्रुप, अगर सिंपल देखा जाए एग्जाम्पल तो एक हमारा alpha carbon, यहाँ पे सी ओ ओ एच ग्रुप हो गया, यहाँ पे हाइड्रोजन हो गया, यहाँ पे Amino group हो गया, और यहाँ पे हमारे पास क्या हो गया कोई हाइड्रोजन जोड़ दिए। यानी जो ग्लूटामिक एसिड की बात किए थे स्टार्ट, सॉरी, जो हम जो स्टार्टिंग में बात किए थे amino acid का, कौन सा हमारा amino acid था तो ग्लाइसिन जो था, जो ग्लाइसिन हमारा AMINO ACID था, वो तरीके से किसका एग्जाम्पल है, न्यूट्रल का, क्योंकि देखिए इसमें acidic group कितना एक, Amino group कितना है एक, यानी दोनों एक एक बराबर हैं। तो आपस में क्या करेंगे, एक तरीके से इसको हम नेगेटिव चार्ज से समझते हैं और इसको किससे समझते हैं, पॉजिटिव चार्ज से। तो दोनों आपस में क्या कर लेंगे, चार्ज को न्यूट्रल कर लेंगे। तो इस टाइप के AMINO ACID को हम लोग बोलते हैं neutral amino acid. यानी अगर बात किया जाए नेचर या sorry number of amino and acidic group के हिसाब से, तो तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया। पहला एसिडिक, जिसमें क्या होंगे, acidic group ज्यादा होंगे, दूसरा basic जिसमें Amino group ज्यादा होगा, और तीसरा क्या है न्यूट्रल, जिसमें अमाइनो अमीनो और acidic group दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। अब देखिए इसके साथ साथ बात की जाए तो एनसीईआरटी बुक में एक और बताता है एरोमेटिक AMINO ACID. कौन सा AMINO ACID, तो एरोमेटिक। अब ध्यान देखिए एक लास्ट हमारा बच रहा है aromatic, aromatic amino acid. Aromatic amino acid का मतलब सिंपल समझ लीजिए क्या होता है, कौन से AMINO ACID होते हैं। तो ये हमारा alpha carbon, ये हमारा कौन सा है acidic group, ये हमारा क्या है NH2 कौन सा Amino group, और यहाँ पे हमारे पास हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है। क्या होता है, आर ग्रुप के पास कोई एरोमेटिक कंपाउंड ऐड हो रहा है। क्या ऐड हो रहा है यहाँ पे, आर ग्रुप के पास, जो पहले यहाँ पे आर ग्रुप था, इस आर ग्रुप के पास कोई कौन सा कंपाउंड ऐड हो रहा है, तो एरोमेटिक। एरोमेटिक कंपाउंड समझ लीजिए कौन से होते हैं, एक तरीके से देखा जाए तो एक ऐसा सिंपल मतलब लैंग्वेज में समझ लीजिए कि यहाँ पे कोई रिंग लाइक स्ट्रक्चर आ जा रहा है, यहाँ पे कोई रिंग लाइक स्ट्रक्चर आ जा रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, यानी रिंग लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे आर ग्रुप के पास जुड़ रहा है, ऐसे कंपाउंड जिसमें रिंग लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, तो उस टाइप के जो AMINO ACID बन के तैयार होगा उसको हम लोग बोलेंगे aromatic amino acid. Aromatic amino acid का अगर एग्जाम्पल का बात किया जाए तो एग्जाम्पल में इसमें क्या आ जाता है एरोमेटिक में, तो एरोमेटिक में एग्जाम्पल हमारा आ जाता है टायरोसिन, टायरोसिन पहला आ गया, दूसरा हमारा फिनाइल एलानिन आ गया, और तीसरा हमारा क्या आ जाएगा ट्रिप्टोफान, ट्रिप्टोफान। ये तीनों जो AMINO ACID है कौन सा AMINO ACID है, तो एरोमेटिक। क्यों एरोमेटिक बोल रहे हैं, क्योंकि आर ग्रुप की जगह पे कोई रिंग लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे आकर के ऐड हो जा रहा है। तो इस तरीके से AMINO ACID को कैटेगराइज किया गया है। AMINO ACID को पढ़ते हैं हम लोग। AMINO ACID से AMINO ACID मान लीजिए कि एक AMINO ACID, फिर यहाँ पे एक AMINO ACID और यहाँ पे एक AMINO ACID है, तो इसी तरीके के AMINO ACID के जब चैन जो मिल जाते हैं कई सारे, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोटीन बोलते हैं। यानी AMINO ACID सीक्वेंस में ऐड हो जाते हैं तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोटीन बोलते हैं। AMINO ACID एक दूसरे से कैसे जुड़ते हैं, तो पेप्टाइड बॉन्ड से, पेप्टाइड बॉन्ड से ये जुड़ते हैं।
तो ये था हमारा AMINO ACID से रिलेटेड चैप्टर और सॉरी lecture. I hope ये lecture आपको समझ आया होगा, और अगर ये lecture आपको समझ आया होगा तो प्लीज़ को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।